Good morning students. So today in our English class we are going to learn the marks of a tiger. It is chapter 9 in your English book of your second semester. Okay children? ये सेकंड सेमेस्टर के चैप्टर 9 स्टोरी है जो आज मैं पढ़ाने जा रही हूँ आपको और चैप्टर का नाम है The Marks of a Tiger. Story पढ़ाने से पहले मैं आपसे एक सवाल करना चाहती हूँ। वो सवाल ये है कि क्या आपने कभी सोचा कि टाइगर के ऊपर एक काले काले जो दाग है वो क्यों है? बहुत सारे बिल्लियों के ऊपर वो दाग क्यों है? ठीक है, आज हमें हमारी स्टोरी में इस सवाल का जवाब मिलने वाला है। Okay, so we are going to get the answer for this question is why does a tiger have black strips upon the body? So let's go to this chapter and look what the story tells us. So here we go. A hare is sitting under a tree. A tiger passes by. Tiger, tiger क्या होता है? एक हेयर जो है, हेयर जो रैबिट जैसे दिखने वाला एनिमल है, वो क्या है, एक ट्री के नीचे बैठा हुआ होता है और एक टाइगर क्या है, वहाँ से गुजर रहा था। What does the tiger say? Tiger बोलता है What are you doing? तो हेयर रिप्लाई में बोलता है I am keeping guard over my grandfather's gong. What's that? Gong. G O N G, gong. Okay, G O N G, gong. So what does the hare say? Hare say, I am keeping guard over my grandfather's gong. बोलते हैं कि मैं क्या क्या कर रहा हूँ, बगाली कर रहा हूँ या फिर पहरेदारी कर रहा हूँ मेरे ग्रैंडफादर के गोंग का। ठीक है, What is gong? Gong is a plate, a metal plate. For example, जैसे कि आपका स्कूल का बेल है, कैसा होता है, एक प्लेट जैसा होता है शेप ना, मगर वो प्लेट नहीं है। वो बेल को क्या कहते हैं, उस बेल को गोंग कहता है। ठीक है, तो और वो कैसे आवाज़ करता है आपको पता है, it sounds very loud when it rings after each and every period, right? So now what the tiger says, why? Hare reply, so that no one runs off with it, कि कोई उसे चुरा के लेके ना जाए। तो टाइगर बोलते हैं where is the gong? Look there. वो क्या कहते हैं, ऊपर दिखाता है और बोलता है कि वो है गोंग मेरे ग्रैंडफादर का और इसका गार्ड मैं कर रहा हूँ। टाइगर बोल देख के बोलता है it look nice.
तो हेयर बोलता है उसे, would you like to hear its sound? तो हेयर बोलता है कि क्या आपको उसकी आवाज़ सुननी है, आपको बेल की आवाज़ सुननी है? जो बेल, जो, जो हमारा स्कूल का बेल होता है उसको हम बेल नहीं बोलते, उसे हम गोंग कहते हैं, ठीक है। तो क्या है, तो टाइगर बोलता है यस I would. Hare बोलता है you can strike it if you like. तो बोला है आप उसे बजा सकते हो अगर आपको बजाना है। तो टाइगर बोलता है मे आई, परमिशन लेता है, मे आई बोल के परमिशन लेता है। फिर बोलता है thank you. Hared बोलता है but first let me go away, I don't like this loud sound. Hare क्या बोलता है, मुझे पहले जाने दो क्योंकि मुझे इसका साउंड जो है मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है। तो टाइगर बोलते हैं ऑल राइट ठीक है। तो हेयर्ड बोलता है बाय। फिर टाइगर भी उसे बाय रिप्लाई देता है। देने के बाद the hare run down the road. तो क्या होता है, the hair क्या होता है, दौड़ कर रास्ते में भाग कर चला जाता है। ओके, उसके बाद the tiger goes near the round object, raises his paw and hits it. वो क्या करता है, वो जो गोल ऑब्जेक्ट है उसके पास जाके अपने हाथों को उठाकर वो उसे मारता है, बेल सोच के, जैसे उसने बोला था। उसने हीट करने के बाद क्या हुआ देखते, it break and out came hundred of webs. It was a web's net. The web settled on the tiger's face and sitting strings him. क्या होता है, जा रहे वो क्या है, मधुमक्खी का छत्ता होता है और उसे क्या बोला जाता है कि वो बैल है और वो उसको विश्वास करता है ना, बैल है सोच के वो क्या होता है, मारता है टाइगर। उसके बाद वह वो टूट जाता है, मधुमक्खी का छत्ता क्या है, टूट जाता है और वहाँ से जो मधुमक्खियाँ निकल के आती है और क्या करते हैं, उसे बाइट करती है। उस उनके जो नुकीले वो होते हैं ना सामने मधुमक्खी के देखे होंगे अपनी डंक मारने वाली, तो उससे वो क्या करते हैं, टाइगर के पूरे चेहरे पे, बॉडी पे डंक मारने बैठ जाते हैं। The string leaves brown marks on the tiger's face. That is why tiger have marks on their faces even today.
तो क्या होता है, जब मधुमक्खी डंक मारती है, आपको पता है वहाँ सूज जाता है, कलर चेंज हो जाता है। वैसे ही टाइगर का जो है बॉडी में जो लाइन सभी हम आपको चेहरे पे दिखती है ना, टाइगर के चेहरे पे धब्बे जैसे लाइन जैसे स्ट्रेट्स, तो वैसे मार्क कलर क्या है छोड़ के चली जाती है मधुमक्खियाँ, और जो टाइगर के चेहरे पे वो दाग रह जाता है और आपको वो दाग अभी भी दिखेगा जो टाइगर के फेस में आप देखोगे तो फिर। तो चिल्ड्रन, ये आज की स्टोरी थी। I hope you like the story for today. So have a nice day. Bye bye.